आखिर क्यों हरियाणवी डांसर सपना चौधरी के खिलाफ जारी किया गया है अरेस्ट वारंट? जानेंगे क्या है ये विवाद। वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हरियाणा की मशहूर सिंगर और डांसर सपना चौधरी ने अपनी दिलकश अदाओं का जादू हमेशा ही अपने फैंस पर खूब चलाया है। वो हमेशा ही किसी न किसी कारण से फैंस के बीच में चर्चा का विषय बनी रहती हैं, लेकिन इस बार एक्ट्रेस मुसीबत में फंसती दिखाई दे रही हैं। सपना चौधरी के खिलाफ लखनऊ की एक अदालत ने गिरफ्तारी वारंट जारी कर दिया है, लेकिन अभी तक एक्ट्रेस की तरफ से इस मामले में कोई भी रिएक्शन नहीं आया है। सपना के खिलाफ ये एक्शन एक प्रोग्राम कैंसिल करने और दर्शकों का पैसा न लौटाने को लेकर किया गया है। चलिए जानते हैं क्या था ये मामला। जानकारी के अनुसार इस केस की सुनवाई 22 नवंबर को होनी है। इस मामले में additional chief judicial magistrate Shantanu Tyagi ने सपना के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी करके पुलिस को ये आदेश दिया है कि अगली सुनवाई में उन्हें कोर्ट में पेश किया जाए। ये शिकायत सपना के खिलाफ आशियाना पुलिस स्टेशन में साल 2018 में 14 अक्टूबर को लिखवाई गई थी। 13 अक्टूबर को लखनऊ में स्मृति उपवन में दोपहर तीन बजे से रात 10 बजे तक शो को ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसके लिए दर्शक टिकट खरीदकर इवेंट में पहुंचे थे, लेकिन सपना परफॉर्मेंस में नहीं पहुंची, जिसके बाद काफ़ी हंगामा हो गया। फिर लोगों ने जब अपने टिकट के पैसे वापस मांगे तो उन्हें पैसे वापस नहीं मिले। कोर्ट में दाखिल की गई शिकायत के अनुसार दर्शकों ने तीन सौ तीन सौ रुपये की टिकटें खरीदी थी। सपना के इस शो को देखने के लिए हजारों लोग वहां मौजूद थे, लेकिन जब 10 बजे तक एक्ट्रेस नहीं आई तो दर्शकों ने हंगामा करना शुरू कर दिया। इस मामले में सपना चौधरी को बरी होने की अर्जी को अदालत ने 4 सितंबर 2021 को खारिज कर दिया था। तो इस तरह से एक कार्यक्रम को रद्द करने और टिकट के पैसे वापस न करने की वजह से सपना चौधरी के खिलाफ अरेस्ट वारंट को जारी किया गया है। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।